सब्सक्रिप्शन के बटन को दबाइए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आपको तमाम वीडियोस फ़ौरन मिलती रहें और वीडियो पसंद आने की सूरत में इसे लाइक, शेयर और कमेंट करना मत भूलिए।
फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel Official English Guru पर। फ्रेंड्स, आज आपके लिए उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती काउंसलिंग में क्या कट ऑफ रहने वाली है उसके बारे में आपको बताएंगे। ज़िले वाइज मेरिट कट ऑफ क्या रहेगा और साथ ही काउंसलिंग से संबंधित प्रपत्र कौन-कौन से भरे जाने हैं, जैसे चरित्र प्रमाण पत्र का फॉर्मेट क्या होना चाहिए, शिक्षक जो उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती काउंसलिंग का प्रारूप क्या होगा और इसमें जो एफिडेविट लगेगा, जैसे कि आप अन्य ज़िलों में भविष्य में ट्रांसफ़र नहीं लेंगे, उसका कैसे भरा जाएगा, क्या भाषा होगी और सीएमओ फिटनेस सर्टिफिकेट और अन्य सारी जानकारियाँ एक ही वीडियो में आपको देने जा रहे हैं। फ्रेंड्स फ्रेंड्स यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाकर बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि वीडियो की नेक्स्ट नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल सके। तो चलिएगा फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहले मैंने यहाँ पर आपको जिला का, कार्यालय जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी अयोध्या, यानी कि अयोध्या की जगह यूपी का कोई सा भी जिला होगा उसका नाम आ जाएगा और नीचे लिखा है उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती काउंसलिंग का प्रारूप। तो फ्रेंड्स देखिए, प्रारूप आपको दिख रहा है यहाँ स्पष्ट, और इसी प्रारूप के आधार पर आपको करना है। देखिए, सबसे पहले काउंसलिंग की तिथि, जिस डेट में आप काउंसलिंग होगी वो आप कर लेंगे फिल। रजिस्ट्रेशन नंबर जो आपने फॉर्म भरा है, अभ्यर्थी का नाम, पिता पति का नाम, आप आपका पता, इधर आपका गुणांक रहेगा, बीच में पॉइंट लगा हुआ है, जैसे किसी का बनता है सिक्सटी फाइव तो बीच में पॉइंट लगा हुआ है, पीछे कुछ है तो ठीक है, नहीं तो जीरो जीरो। आगे देखेंगे, इधर आपको अपना फ़ोटो चस्पा करना है, सेल्फ अटेस्टेड यानी कि स्वप्रमाणित फ़ोटो लगेगा। और नीचे गृह जनपद, जो आपका जनपद है उसका नाम, दूरभाष यानी कि मोबाइल नंबर, ड्राफ्ट नंबर जो आप डीडी बनवाएंगे पाँच सौ या दो सौ जो भी है आपका कैटेगरी अनुसार, जन्मतिथि अंकों में और इधर शब्दों में। उसके बाद जाति इधर और ये उपजाति, विशेष आरक्षण का नाम कोड, अगर आप विशेष आरक्षित श्रेणी से हैं तो उसका कोड और नाम लिखना होगा। अब प्रशिक्षण योग्यता का नाम, जैसे बीएड, बीटीसी या अन्य जो भी किया है। और उसके बाद शैक्षिक या प्रशैक्षणिक विवरण, ये आपका फ्रेंड्स फॉर्म जो आपने भरा है सुपर टेट का, उसके अनुसार फिल हो जाएगा। देखिए सारी डिटेल्स वही हैं, आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं इसका। देखिएगा पूरी डिटेल वही है। इधर थर्टीन नंबर पर लिखा है शिक्षा मित्र हेतु प्रथम नियुक्ति एवं अनुभव वर्षों में बीएसए द्वारा निर्गत जो भी प्रमाण पत्र दिया जाता है, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट उसका। और चौदह नंबर पर लिखा है फ्रेंड्स, उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती परीक्षा में आवेदन के समय की गई त्रुटि का विवरण।
अगर आपसे कोई गलती हुई है तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप लिख सकते हैं। जैसे त्रुटि से मतलब है केवल आपकी मेरिट को प्रभावित ना करती हो, जैसे नाम, पिता का नाम, अन्य कोई मिस्टेक है तो उसको संलग्न करना है, ठीक है। अब संलग्नक की संख्या यानी कि इसके साथ आप क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगा रहे हैं उनकी संख्या। नीचे ये घोषणा पत्र है और अभ्यर्थी का नाम व हस्ताक्षर हो जाएगा। आगे देखिए फ्रेंड्स, जब आपकी काउंसलिंग हो जाएगी तो काउंसलिंग के साथ ही आपके मूल अभिलेख यानी कि ओरिजिनल मार्कशीट और सर्टिफिकेट्स, डिग्रीज ये सब सबमिट हो जाएंगी डाइट पर, बी एस ए ऑफिस या जो भी कार्यालय जहाँ पर काउंसलिंग पॉइंट होता है वहाँ जमा होंगी। जमा होंगी तो आपको एक ये फॉर्म यानी कि ये मूल अभिलेखों की प्राप्त रसीद फिल करनी होगी। देख लें फ्रेंड्स, आप चाहें तो इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। लिखा है कार्यालय जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी, पीछे ज़िले का नाम होगा इस जगह, ठीक है, जो भी ज़िला होगा आपका। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती मूल अभिलेखों का प्राप्त रसीद। तो फ्रेंड्स आप देखिए, रजिस्ट्रेशन नंबर, अभ्यर्थी का नाम, पिता का नाम, पता, सूची क्रमांक और गुणांक क्या है आपका, जो काउंसलिंग में सूची होगी उसके अनुसार क्रमांक लिखना है। इधर हाई स्कूल अंक पत्र, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स हैं वो सारी डिटेल आप देखते जाइएगा। अंक पत्र, प्रमाण पत्र, इंटर अंक पत्र, प्रमाण पत्र, स्नातक अंक पत्र, स्नातक प्रमाण पत्र, बीटीसी डीएड, विशेष शिक्षा अंक पत्र, बीटीसी डीएड, विशेष शिक्षा अंक, शिक्षा अंक प्रमाण पत्र, टीटी प्रमाण पत्र, दूरस्थ शिक्षा से जो भी ये आपने किया है देखिएगा फ्रेंड्स, आप देखते चलिएगा, वीडियो लेंदी ना हो जाए इसलिए हम पढ़ नहीं रहे हैं। मुख्य बिंदु हैं उनको बता दे रहे हैं। सेवनटीन पे जात प्रमाण पत्र, सामान्य वास प्रमाण पत्र, विशेष आरक्षण प्रमाण पत्र, निर्धारित शुल्क का डीडी, जो आपने डीडी बनवाया है उसके बारे में लिखना है यहाँ। और आगे तीन सादे यानी कि पता ना लिखें, लिफाफे जिस पर पच्चीस पच्चीस रुपए का डाक टिकट लगा हो, यानी कि तीन लिफाफे आप प्लान ले जाओगे और जिस पे प्रत्येक लिफाफे पे पच्चीस रुपए का पोस्टल स्टाम्प होगा, यानी कि डाक टिकट लगा होना चाहिए। इसके बाद अन्य में कोई विवरण है तो वो लिखें। और नीचे आप देखिए यहाँ हस्ताक्षर आपके हो जाएंगे, नाम, पता, मोबाइल नंबर। इधर जो संबंधित नियोक्ता अधिकारी बैठा होगा जो आपके अभिलेख जमा करेगा, मूल अभिलेख, उसके हस्ताक्षर हो जाएंगे, नाम, पदनाम, ये सब आ जाएगा। आगे देखेंगे फ्रेंड्स, ये चरित्र प्रमाण पत्र का फॉर्मेट है फ्रेंड्स, आप देख लीजिएगा स्क्रीन पर, और चाहो तो आप मैं देखिएगा इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अगर आपको उपलब्ध मिल जाए ये इस टाइप का फॉर्मेट तो ठीक है, नहीं मिले तो आप इसका टाइप करा के भी निकलवा सकते हैं और आप संबंधित अपने ही ज़िले से ये चरित्र प्रमाण पत्र बनवा सकते हैं किसी गजटेड ऑफिसर से। यानी कि ये दो अलग-अलग प्रमाण पत्र होने चाहिए, चरित्र प्रमाण पत्र दो बनेंगे और दो अलग-अलग गजटेड ऑफिसर से आप बनवा लेना।
आगे देखें फ्रेंड्स, देखिए ये आपकी लैंग्वेज रहेगी एफिडेविट की। देखिए इसमें सौ रुपये के स्टाम्प पे लिखा है, देखिए शपथ पत्र, इसमें आप ये भाषा है, आप देख लीजिएगा। शपथ पत्र समक्ष श्रीमान जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी, यहाँ पीछे जिले का नाम आ जाएगा। मैं अपना नाम, पुत्र पुत्री, पिता का नाम, निवासी ग्राम मोहल्ला, आपका पता, पोस्ट, जिला, शपथ पूर्वक यह घोषणा करता हूँ, करती हूँ, जो भी है। उसके बाद आपको देखो यहाँ लिखा है, मेरे द्वारा ऑनलाइन आवेदन पत्र में भरी गई समस्त सूचनाएँ मूल शैक्षिक एवं अन्य अभिलेख पूर्णतः सही हैं तथा विधिमान्य संस्था से अर्जित किए गए हैं। सेकंड पॉइंट पर लिखा है, मैं शपथ करता जनपद में, यानी कि यहाँ जिस ज़िले में आपको नियुक्ति होगी उसका नाम आएगा। मैं नियुक्ति होने के उपरांत अंतर जनपदी स्थानांतरण की मांग नहीं करूँगा, यानी कि जो ट्रांसफ़र की बात होती है वो इसमें ली जाती है। लेकिन फ्रेंड्स इसके लिए आप परेशान ना हो कि बाद में ट्रांसफ़र नहीं होगा, लेकिन सरकारें आती हैं अपने वोट बैंक के लिए ट्रांसफ़र प्रक्रिया करती हैं और वो अभी भी चल रहा है, आपको पता होगा ट्रांसफ़र। अब देखिएगा फ्रेंड्स, यहाँ मैंने कुछ ज़िलों की संभावित कट ऑफ ली है, आपको स्क्रीन पर देखिएगा, और हो सकता है इससे भी नीचे चली जाए, लेकिन पहली दो तीन काउंसलिंग तो संभवतः पहली तो बहुत टॉप क्रीमी लेयर जाएगा, इसके लिए परेशान ना हो, क्योंकि अंत तक, क्योंकि एक कैंडिडेट जो टॉपर है वो पचहत्तर ज़िला अप्लाइड है, तो पचहत्तर ज़िलों में भी सबसे पहले वो आएगा, और जबकि वो काउंसलिंग किसी एक ज़िले में कराएगा, उसके बाद चौहत्तर ज़िलों से उसका जो नाम है वो डिलीट होगा, उसके बाद नेक्स्ट आएगी, फिर नेक्स्ट आएगी, इस प्रकार कई एक काउंसलिंग होनी है फ्रेंड्स। तो देखिए ज़िले वाइज जिला, जनरल कैटेगरी, ओबीसी कैटेगरी, और इधर यानी कि ज़िले का नाम नीचे, इधर जनरल कैटेगरी नीचे, इधर ओबीसी कैटेगरी के नीचे, और देखिए इधर एससी कैटेगरी, इन सभी के मैंने नीचे दिए हैं, आप देखते जाइएगा। कानपुर जैसे लिया जनरल बहत्तर, ओबीसी सत्तर और एससी पैंसठ। इसी प्रकार कानपुर देहात सत्तर, चौंसठ और बासठ, इटावा उनहत्तर, पैंसठ और बासठ। अलग अलग कैटेगरी वाइज है फ्रेंड्स। मैं स्लोली आपको स्क्रीन को स्क्रॉल करता जा रहा हूँ, आप देखते चलिएगा। और फ्रेंड्स यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ रेड नीचे दिए गए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाकर बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए और वीडियो को लाइक भी करिए, अपने फ्रेंड्स को भी शेयर करिएगा। और जैसे ही नेक्स्ट कोई अपडेट आएगी आपको तुरंत उपलब्ध कराई जाएगी सबसे पहले हमारे चैनल पर। तो फ्रेंड्स आप देखते रहिए, इधर स्क्रीन पर आप देखिए बदायूं की मैंने दी है, जनरल की पैंसठ है, ओबीसी की बासठ है और एससी की अट्ठावन है। तो फ्रेंड्स ये एक्सपेक्टेड कट ऑफ है, आप देखते रहिएगा। और ज़्यादातर हो सकता है कुछ ज़िलों की इससे भी नीचे चली जाए और एक आध दो अंक ऊपर नीचे होती है।
ये मैंने बहुत सारा सर्वे करके ये बनाया हुआ है, आप देख लीजिएगा। आप जिस ज़िले से हैं आप अपने ज़िले की पहले देखें। तो नेक्स्ट जो ज़िले रह गए हैं उसका मैं नेक्स्ट वीडियो में डाल दूंगा। इसके लिए फ्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपको और नेक्स्ट वीडियो की अपडेट जल्द देखिएगा।
और फ्रेंड्स मिल।
मैं क्रम से आपको एक बार फिर दिखा देता हूँ सारे प्रमाण पत्र। देखिए ये आपका रहा काउंसलिंग से संबंधित एक फॉर्म मिलेगा जो आपको वहीं फिल करना है और इसको फिल करने के लिए आप अपना जो सुपर टेट का फॉर्म फिल किया था उसको साथ ले जाएं, जिससे आपका टाइम वेस्ट नहीं होगा। सेम कॉलम है, उसी के अनुसार आप आसानी से कम समय में भर सकते हैं, उसी को कॉपी कर देना है। ठीक है फ्रेंड्स, और आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। और नेक्स्ट आपका ये वाला फॉर्मेट है जो मूल अभिलेख जमा होंगे, इसका भी आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। देखिएगा ये रहा। और इसके बाद नेक्स्ट ये चरित्र प्रमाण पत्र है जो दो दो प्रतियों में आपको बनवाना होगा। और जो सीएमओ वाला फिटनेस सर्टिफिकेट है ये फ्रेंड्स आपको नियुक्ति के दौरान आपको चाहिए होगा। और ऐसे ही आपको ये जो मैंने आपको एफिडेविट बताया सौ रुपये के स्टाम्प पे जो बनेगा नोटरी के द्वारा, ये भी आपको नियुक्ति के दौरान जमा करना होगा फ्रेंड्स।
सब्सक्रिप्शन के बटन को दबाइए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आपको तमाम वीडियोस फौरन मिलती रहें। और वीडियो पसंद आने की सूरत में इसे लाइक, शेयर और कमेंट करना मत भूलिए।